अभी चौकिदार ये नारा उन लोगों का नारा है जो सरिफ ट्वीटर पर मौझूद है और ये उन लोगों का नारा है जिनके पास मंत्री के पद सांसद भी है जनता के प्रतिनिती भी है और सरकार के खजाने से काफी पैसा उन लोगों के पास है वलकि जमीनी चौकिदार की हकीकत किया है वह आज हम आपको दिखाते हैं असल चौकिदार तो हम लोग है अगर देश का चौकिदार इतने मज़े में रहता है तो हम क्यों कि प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने मैं भी चौकिदार का इगनारा दिया है और उस नारे को लगातार जारी किया गया है सांसदों दुआरा मंत्रियों दुआरा क्या हकीकत में देश का जमीनी चौकिदार है प्रदान मंत्री अपने आपको उससे तुलना करते हैं अगर उ को भी करप से उसका जिम्मेदार कौन है मैं भी चौकीदार यह नारा राफेल डील पर कॉंगरिस की तरफ से दिया गया था राहुल गांदी ना रूप लगाया था कि राफेल में जिस तरीके से डील हुई और उसमें यह तमाम चीज़ें सामने आई थी तो राहुल गांदी मैं कहाता कि चौकीदार आप समझदार हैं लेकिन इसी को नरंदर मोदी ने चुनावी स्टेंड बनाने के लिए मैं भी चौकीदार के जरीए फैलाने का काम किया उसके बाद मैं सांसत और मंत्रियों ने अपने नाम के आगए मैं भी चौकीदार यह चौकीदार लिखना इ वजूद हैं इसी पर हमारी देखे एक खास रिपोर्ट कि हमें 42 रुपे मिलता है 42 रुपे में कुछ गुजारने नहीं हो पाता है और यहां कोई कैसी बात हो या तो उसमें क्या सरकार कुछ हमें मदद थोड़ी कर देगे असल चौंकिदार तो हम लोग हैं जो किस तरह से जिन्दगी गुजारते हैं आके देखे मोदी जी किस तरह से हम लोग जिन्दगी गुजारते हैं और वो कहते हैं हम चौंकिदार है अपनी जगह हमें रख दे तब पता चलेगा सब्सक्राइब करना चाहता हूं ना मैं उनसे अभर्त करना चाहता हूं ना देश के परदाय मंत्री की निया कुछ बुरा बोलना चाहता हूं अगर सर सब को छते दे रहे हैं सब्सक्राइब करना चाहता है अगर मोदी जी चौकीदार है तो हम लोगों का भी धियान डखी हम लोगों की क्या हालात हो रही है सब्सक्राइब करना चाहता है अगर मोदी कहते हैं कि मैं देश का चौकीदार है अगर देश का चौकीदार इतने मजे में रहता है तो हम क्यों नहीं है हम अलम्द के चौकीदार है छेजार रुपे में गुजारा करते हैं पचीस सो रुपे हमारे मकान का भाड़ा है तीन हजार रुपे में हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे भी लिखाएंगे भी आलू भी खलाएंगे अगर ऐसा देश का चौकीदार के मजे हैं तो हमाई चौकीदार के मजे क्यों नहीं है अगर ऐसे ही चौकीदारी होना है तो जब मोदी जी चौकीदारी करते हैं तो 6,000 रुपे में डंडा पकड़के वो अपने गुजारा करके दिखाएं तब है देश का चौकीदार यह देश का चोगीदार है, यह प्रधार मंत्री है, जो कहता है हम देश के चोगीदार है, हम देश के चोगीदार है, मैं आज तक एक साइकल नहीं खरीद पाया, वो देश के चोगीदार है, वो व्याइपी गाड़ियों में चलते, मैं देश का चोगीदार हूँ, मैं देश क यह थी चौकिधारों की हालत आपने देखी ना तो इनके लिए कुई पेंसन की योजना रहा है उसके बाब जूदी के अलावा किसी फैमिली मेंबर को ना कोई पेंसन का इलाज है ना कोई मान दे है ना कुछ है एक तरब तो नरंदर मोधी चौकिदार बनने की कोशिश कर रहे हैं और एक तरब ये चौकिदार का हालत क्या ही आपने देखी मैं राजा आप देख रहे हैं हिंदराश.com खवर वही जो आपके लिए सही तो ये थी हमारी रिपोर्ट आपको कैसी लगी ये हमें आप कमेंट के जरीए बता सकते हैं और अगर आपके देख मार्ग में कोई भी सवाल या कोई भी सुझाब हो तो आप हमें कमेंट के जरीए सेयर कर सकते हैं जिससे हम आपके लिए अपनी अगली रिपोर्ट तयार कर सकते हैं